कुमार सहायक आचार्य श्री राधेश्याम are Murarka राजकीय महाविद्यालय झुंझुनू। प्रिय विद्यार्थियों, हम बीकॉम पाठ प्रथम विषय वीएसटी व्यवसायिक सांख्यिकी प्रश्न पत्र द्वितीय अपकिरण के माप का अध्ययन कर रहे हैं वीडियो के माध्यम से। और इससे पूर्व हमने अपकिरण के माप में जिन विधियों का अध्ययन किया है, उसमें हमने विस्तार से आपको बताया और उनमें से सबसे पहले जो विस्तार सीमा रीतियाँ थी, उसमें विस्तार रेंज, अंतर चतुर्थांक विस्तार, सप्तम विस्तार और चतुर्थ विचलन, इनका अध्ययन किया। और विचलन माध्य रीतियाँ थी, जिसमें माध्य विचलन, मीन डेविएशन का हमने अध्ययन किया और आज हम प्रमाप विचलन, स्टैंडर्ड डेविएशन का अध्ययन करेंगे और ये परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत ही महत्वपूर्ण माप है। स्टैंडर्ड डेविएशन के माध्यम से हर बार परीक्षा में एक प्रश्न कम से कम पूछा जाता है। अतः प्रमाप विचलन क्या है, इसका प्रचलन कब हुआ, इनको ज्ञात करने के सूत्र क्या हैं और माध्य विचलन द्वारा प्रमाप विचलन में अंतर, इनका इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। प्रमाप विचलन प्रमाप विचलन के विचार का प्रतिपादन कार्ल पियर्सन ने अठारह सौ तिरानवे में किया था। ये अपकिरण को मापने की सबसे अधिक लोकप्रिय और वैज्ञानिक रीति है। प्रमाप विचलन की गणना केवल समांतर माध्य के प्रयोग से ही की जाती है, अक्ष बार से, समांतर माध्य से ही। किसी समंक समूह का प्रमाप विचलन निकालने हेतु उस समय के समांतर माध्य से विभिन्न पद मूल्यों को विचलन ज्ञात किए जाते हैं। माध्य विचलन की भांति विचलन लेते समय बीजगणितीय चिन्हों को छोड़ा नहीं जाता है। जैसे हमने गत वीडियो में पढ़ा कि माध्य विचलन में जब हम विचलन लेते हैं तो विचलन माध्य विचलन के जो विचलन लेते थे उसमें हमने प्लस माइनस को इग्नोर किया, लेकिन जब प्रमाप विचलन का मूल्य ज्ञात करेंगे तो उस समय इसको बीज बीज गणितीय चिन्हों को नहीं छोड़ेंगे, अर्थात ध्यान में रखेंगे, उसके मध्य रखते हुए प्रश्न को हल करेंगे। इन विचलनों के वर्ग ज्ञात कर लिए जाते हैं। उसके बाद जो विचलन आएगा उसका वर्ग के रूप में बदल लेंगे, उसका वर्ग ज्ञात करेंगे और प्राप्त वर्गों के योग में से कुल मोदियों की संख्या का भाग देकर वर्गमूल निकाल लेते हैं।
इस प्रकार जो अंक प्राप्त होता है, उसे प्रमाप विचलन कहते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन कहते हैं। वर्गमूल से पूर्व जो मूल्य आता है, उसे अपकिरण के द्वितीय घात या विचलांक अथवा प्रसरण वेरिएंस कहते हैं। अतः प्रमाप विचलन समांतर माध्य से समंक श्रेणी के विभिन्न पद मूल्यों के विचलनों के वर्गों के माध्य का वर्गमूल है। अर्थात हम ये कहें कि जो प्रमाप विचलन है, वो समांतर माध्य से जो समंक श्रेणी दे रखी है, उसके विभिन्न पद मूल्यों के विचलनों के वर्गों के जो उन पद मूल्यों से विचलन लेते हैं और विचलनों का वर्ग करते हैं, उस वर्गों के माध्य का वर्गमूल है, उसका वर्गमूल है। इससे माध्य विचलन के दोषों को दूर करने का प्रयास किया गया है। जो हमने गत वीडियो में पढ़ा था, माध्य विचलन उसके दोष थे, उनको दूर करने का प्रयास किया गया। प्रमाप विचलन की परिगणना में के समस्त विचलन गणितीय क्रिया से स्वयं ही धनात्मक हो जाते हैं। क्योंकि वर्ग जब हम करेंगे तो प्लस माइनस नहीं, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस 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 रहेगा। अर्थात सारे जो हैं वो समस्त विचलन जो गणितीय क्रिया से स्वयं ही धनात्मक हो जाते हैं। इस प्रकार माध्य विचलन में निहित गणितीय अशुद्धि, धन या ऋण चिन्हों का ध्यान न रखना प्रमाप विचलन की गणितीय क्रिया द्वारा समाप्त हो जाती है। अतः प्रमाप विचलन का संकेतक ग्रीक भाषा का छोटा अक्षर small delta, small sigma, sorry, विचलन का संकेतक है वो ग्रीक भाषा का छोटा अक्षर स्मॉल सिग्मा होता है और प्रमाप विचलन को मध्यक विभ्रम, मीन एरर्स या मध्य का वर्ग विभ्रम, मीन स्क्वायर एरर और मूल मध्य वर्ग विचलन, रूट मीन स्क्वायर डिविएशन आदि के नामों से भी संबोधित किया जाता है। <clears throat> और प्रमाप विचलन का गुणांक कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे ज्ञात करें? दो श्रेणियों की तुलना के लिए प्रमाप विचलन का सापेक्ष माप relative measure of standard deviation ज्ञात किया जाता है। दो श्रेणियों की जब तुलनात्मक अध्ययन करना हो तो उसका प्रमाप विचलन का सापेक्ष माप ज्ञात किया जाता है, जिसे प्रमाप विचलन गुणांक कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन कहते हैं। अतः प्रमाप विचलन में समांतर माध्य अक्ष बार का भाग देने से प्रमाप विचलन का गुणांक प्राप्त हो जाता है। अर्थात प्रमाप विचलन कोएफिशिएंट ऑफ एस डी बराबर स्टैंडर्ड डेविएशन जो आया हमारे पास, उसमें अक्ष बार समांतर माध्य का भाग लेते हैं। अर्थात हम ये कहें कि स्टैंडर्ड डेविएशन अपॉन मीन। अब हम इन सूत्र के पश्चात जो हमने कहा कि माध्य विचलन तथा प्रमाप विचलन में अंतर क्या है, उसका अध्ययन करें।
माध्य विचलन मीन डेविएशन और प्रमाप विचलन स्टैंडर्ड डेविएशन, इसमें जो मुख्य अंतर है वो पहला अंतर है, विचलन समांतर माध्य मध्य का बहुलक से लिए जा सकते हैं। माध्य विचलन में जो विचलन लेने होते हैं वो समांतर माध्य से भी ले सकते हैं, मध्य से भी ले, माध्य से भी ले सकते हैं और मध्य का और बहुलक से। कहने का अर्थ है समांतर माध्य एक्स बार मध्य का एम और बहुलक जेड से लिए जा सकते हैं, अर्थात विचलन समांतर माध्य मध्य का व बहुलक से लिए जा सकते हैं, जबकि प्रमाप विचलन में विचलन केवल समांतर माध्य अक्स बार से ही लिए जाते हैं। दूसरा मुख्य अंतर है, विचलनों की बीज गणितीय चिन्हों प्लस तथा माइनस को छोड़ दिया जाता है, अर्थात ऋणात्मक विचलन भी धनात्मक मान लिए जाते हैं। माध्य विचलन में विस्तार इससे पहले वीडियो में हमने पढ़ा था, उसमें भी बताया था आप लोगों को कि विचलनों के बीच गणितीय चिन्ह जो प्लस और माइनस आते हैं उसको इग्नोर कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है, अर्थात ऋणात्मक विचलन भी अपने आप धनात्मक मान लिए जाते हैं। और प्रमाप विचलन में स्टैंडर्ड डेविएशन में बीज गणितीय चिन्हों को छोड़ा नहीं जाता, वरन प्राप्त विचलनों के वर्ग स्क्वायर कर लिए जाते हैं, जिसे ऋणात्मक विचलन भी धनात्मक विचलनों में परिवर्तन हो जाते हैं। अर्थात हम जब विचलन ज्ञात करते हैं प्रमाप विचलन में, स्टैंडर्ड डेविएशन में, तो प्लस माइनस का ध्यान रखते हैं, लेकिन जब जो हमारे पास विचलन प्राप्त होते हैं उन प्राप्त विचलनों को वर्ग स्क्वायर में कर लिए जाते हैं तो ऋणात्मक वाले विचलन भी धनात्मक में परिवर्तन हो जाते हैं। और तीसरा अंतर है, ये निरपेक्ष विचलनों का औसत साधारण समांतर माध्य कहने का अर्थ मात्र होता है। ये निरपेक्ष विचलनों का औसत मात्र होता है। ये विचलनों के वर्गों के माध्य का वर्गमूल होता है। जो समांतर माध्य हमारे पास हैं उनसे जो विचलन लिए उस वर्गों के मध्य का वर्गमूल होता है स्टैंडर्ड डेविएशन। चौथा जो अंतर है वो माध्य विचलन, इसमें गणितीय गुण का अभाव होता है क्योंकि ये निरपेक्ष मूल्य पर आधारित होता है, जबकि प्रमाप विचलन इसमें गणितीय गुण विद्यमान होते हैं क्योंकि इसमें गणितीय चिन्हों को छोड़ा नहीं जाता है। और पांचवा इसका अंतर है माध्य विचलन, जब समांतर माध्य मध्यक और बहुलक पूर्णांक होते हैं तो इसकी परिगणना सरल होती है, इसकी लघु रीति कठिन व उलझन पूर्वक है। जबकि विचलनों के वर्ग ज्ञात करने के कारण उनकी परिगणना कुछ कठिन अवश्य है, लेकिन ये सभी स्थितियों में चाहे समांतर माध्य पूर्णांक हो अथवा दशमलव उपयुक्त होता है, इसकी लघु रीति अपेक्षा कर सरल होती है। इस तरह से माध्य विचलन और प्रभाव विचलन में मुख्यतः जो पांच अंतर थे जो आपको बताया।
अब प्रमाप विचलन की परिगणना <clears throat> कैलकुलेशन ऑफ़ स्टैंडर्ड डेविएशन प्रमाप विचलन ज्ञात करने के लिए वो दो ही रीतियाँ हैं, प्रत्यक्ष रीति डायरेक्ट मेथड या लघु रीति शॉर्टकट मेथड। जब हम प्रत्यक्ष रीति से डायरेक्ट मेथड से प्रमाप विचलन ज्ञात करेंगे तो इसमें समांतर माध्य अक्स बार पूर्णांक होल नंबर लेंगे, प्राप्त हो तो प्रत्यक्ष रीति द्वारा प्रमाप विचलन की गणना सरल रहती है। यदि समांतर माध्य जो अक्स बार है, वो पूर्णांक होल नंबर में हो, दशमलव में नहीं हो तो इसे प्रत्यक्ष रीति द्वारा प्रमाप विचलन करना सरल रहती है। समांतर माध्य जो अक्स बार के पूर्णांक में न होने पर लघु रीति शॉर्टकट मेथड का प्रयोग अपेक्षाकृत सरल है। प्रमाप विचलन ज्ञात करने की प्रक्रिया प्रोसेस क्या है स्टैंडर्ड डेविएशन ज्ञात करने। सबसे पहले जब हम प्रत्यक्ष रीति की बात करते हैं तो प्रत्यक्ष रीति में सबसे पहले सर्वप्रथम श्रेणी के समांतर माध्य अक्स बार ज्ञात किया जाता है। और समांतर माध्य पूर्व में बताए गए नियमों व सूत्रों के आधार पर प्रत्यक्ष या लघु रीति या पद विचलन रीति के माध्यम से ज्ञात करेंगे। जैसा कि हम इससे पहले अध्याय में पढ़ा था कि समांतर माध्य प्रत्यक्ष रीति से, लघु रीति से और पद विचलन रीति से मतलब डायरेक्ट, शॉर्टकट और पद विचलन जो था, डेविएशन के आधार पर था, स्टेप डेविएशन मेथड था, उसके आधार पर ज्ञात किए थे। उसके बाद समांतर माध्य से विभिन्न पदों के विचलन ज्ञात करें और विचलन का संकेतांक है छोटा डी। समांतर माध्य से क्या करेंगे, जो विभिन्न पद पदों हैं उसका विचलन लेंगे और जो विचलन होगा वो डी, छोटे डी के रूप में अंकित होगा। व्यक्ति की श्रेणी पदों के विचलन का वर्ग डी स्क्वायर करके उसका योग सिग्मा डी स्क्वायर ज्ञात कर लेंगे। विचलन वर्गों के योग सिग्मा डी स्क्वायर के पदों की संख्या जो है एन का भाग दिया जाता है और ये मूल्य ही द्वितीय अपकिरण घात या विचरण मापक कहलाता है। अतः भाग देने पर जो भाग जनफल प्राप्त होता है उसका घनात्मक वर्गमूल ज्ञात करें, वास्तव में यही प्रमा विचलन है। अतः सूत्र के रूप में प्रमा विचलन को हम कह सकते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन बराबर sigma D square upon N का अंडर रूट, अर्थात स्टैंडर्ड का जो है चिन्ह वो प्रमा विचलन standard deviation sigma D square माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों का योग total of squares of deviation taken from means और एन कुल पदों की संख्या टोटल नंबर ऑफ आइटम्स। जब इसके गुणांक की बात करनी हो प्रमा प्रत्यक्ष रीति में तो परम प्रमा विचलन गुणांक कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन को ज्ञात करने हेतु समस्त प्रकार की चाहे वो श्रेणियां हों उसमें अंतर्गत सूत्र होगा कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन बराबर स्टैंडर्ड डेविएशन अपॉन अक्स बार, ये इसका। और जब शॉर्टकट रीति से शॉर्टकट मेथड से जब हम प्रमाप विचलन की गणना करेंगे <clears throat> तो उसका सूत्र अलग अलग तरीके के। लेकिन उसको सबसे पहले लघु रीति से, शॉर्टकट मेथड से क्या करेंगे? समांतर माध्य को पूर्णांक में न हो तो लघु रीति का प्रयोग सरल होता है और इसकी गणना निम्न क्रियाओं द्वारा की जाती है। जब समांतर माध्य हम निकालते हैं तो शॉर्टकट मेथड में प्रस्तुत मूल्य में से किसी एक मूल्य को कल्पित माध्य अज्यूम्ड मीन मान लेते हैं। प्रस्तुत जो मूल्य हैं, उन मूल्यों में से किसी एक मूल्य को हम कल्पित माध्य अर्थात जो अज्यूम्ड मीन बड़े एक और रूप में संकेतक अंक है, इसका कल्पित माध्य मान लेते हैं और कल्पित माध्य से विचलन dx ज्ञात कर उसका योग सिग्मा dx करते हैं। और तीसरा इसमें इस विचलन dx के वर्ग ज्ञात कर उनका योग सिग्मा डी स्क्वायर एक्स प्राप्त करते हैं। और निम्नलिखित किसी भी सूत्र का प्रयोग करके उसे प्रमाप विचलन ज्ञात कर सकते हैं। और ये चार सूत्र एक ही सूत्र के प्रारूप हैं, अतः किसी भी सूत्र का द्वारा प्रश्न को हल करना उत्तम माना जाएगा। पहला सूत्र है स्टैंडर्ड डेविएशन बटा बराबर sigma D square x upon N minus कोष्टक में एक्स माइनस ए कोष्टक बंद का होल स्क्वायर। दूसरा standard deviation sigma D x square into x upon N minus sigma D x upon N का होल स्क्वायर, अर्थात एक्स बार माइनस ए बराबर सिग्मा डी एक्स अपॉन के होता है, अर्थात अंतर के एवज को सिग्मा डी एक्स अपॉन का प्रयोग करें। इस प्रकार standard deviation sigma D square into x minus N कोष्टक में एक्स बार माइनस ए का होल स्क्वायर अपॉन एन। दूसरा standard deviation one upon N sigma D square into x into N minus sigma D x square का होल स्क्वायर का अंडर रूट। उपरोक्त जो चार सूत्र हैं उसमें से चौथा सूत्र सबसे अधिक सरल व लोकप्रिय है, अतः इस सूत्र का प्रयोग अधिकतर किया जाता है। इस सूत्र के प्रयुक्त संकेतों को स्पष्ट निम्नवत है। जो स्टैंडर्ड है वो प्रमाप विचलन सिग्मा डी एक्स कल्पित समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों का योग है सिग्मा डी एक्स। फिर सिग्मा डी एक्स स्क्वायर कल्पित समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों का योग, एन मद की कुल संख्या टोटल नंबर ऑफ आइटम्स और ए कल्पित माध्य अज्यूम्ड अर्थमेटिक मीन। इसकी वैकल्पिक रीति है वो भी व्यक्तिगत श्रेणी में प्रमाप विचलन व्यक्तिगत मूल्यों के आधार पर ए बराबर ज़ीरो मानकर ज्ञात किया जा सकता है। ये रीति अंतर्गत सर्वप्रथम प्रत्येक मूल्य का वर्ग अक्ष स्क्वायर ज्ञात किया जाता है तो उसका सिग्मा अक्ष स्क्वायर ज्ञात किया जाता है। और वर्गों के माध्य ज्ञात करने के लिए वर्गों के योग अक्ष स्क्वायर के मध्य में कुल संख्या एन का भाग लगा दिया जाता है। इस प्रकार से प्राप्त माध्य sigma x square upon N समंग श्रेणी के माध्य का वर्ग अक्ष स्क्वायर घटाकर प्राप्त कर वर्गमूल निकाल लिया जाता है और वह वर्गमूल ही सम श्रेणी के प्रमाण होता है। इस प्रकार से हम स्टैंडर्ड डेविएशन को ज्ञात करने के बारे में विस्तार से अध्ययन किया। धन्यवाद।